JAVA सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज का हमारा टॉपिक है super keyword. तो JAVA के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से ये भी है super keyword, जो कि इंटरव्यू में और एग्ज़ाम में ज़्यादातर क्वेश्चन इससे भी रहते हैं। तो चलो ये होता क्या है, इसका काम क्या है, सभी चीज़ों को जानते हैं एक एक करके। सबसे पहले super keyword क्या होता है, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब सिंटैक्स, एग्जाम्पल सब चीज़ डिस्कस करूँगा। तो ये होता क्या है, super keyword refers to the objects of super class. Super keyword ना सुपर क्लास के ऑब्जेक्ट को रेफर करता है, जैसा कि इसका नाम को ही आप देखिए सुपर है, तो सुपर क्लास के ही ऑब्जेक्ट को रेफर करेगा। It is used when we want to call the super class variable, method and constructor through sub class object. अगर आप सब क्लास का ऑब्जेक्ट बनाए हैं और इसी सब क्लास के ऑब्जेक्ट के थ्रू आप सुपर क्लास के वेरिएबल, मेथड और कंस्ट्रक्टर को कॉल करना चाहते हैं, तब आपको क्या यूज़ करना है, super keyword यूज़ करना है। तो ये अभी सिर्फ आधा जानकारी है, आधा जानकारी यहाँ पे है, ठीक है, इसको ध्यान से सुनना, कब यार क्यों यूज़ करते हैं वो लिखा हुआ है। Whenever the super class and sub class variable and method name both are same then it can be used only. मान लो आपके पास एक सुपर क्लास है और एक सब क्लास है, इसमें जो वेरिएबल आपने बनाया सेम वही वेरिएबल इसमें बना दिया, या फिर इसमें जो मेथड है सेम वही मेथड इस क्लास में भी है। तो जब आप सब क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे ना तो ये अपने ही वेरिएबल मेथड को कॉल करेगा, इसके वेरिएबल और मेथड को कॉल नहीं करेगा। तो जब दोनों का वेरिएबल और मेथड नेम सेम हो तो उस केस में आप super keyword यूज़ करेंगे। तो super keyword यूज़ करने से क्या होता है कि इसके ऑब्जेक्ट से आप इसके मेथड और वेरिएबल को भी कॉल कर सकते हैं, जो कि इसी के जैसा है, इसी के मेथड वेरिएबल के जैसा है, ठीक है। प्रोग्राम में मैं करके दिखाऊंगा ये कैसे होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है, to avoid the confusion between super class and sub class variables and methods that have same name, we should use super keyword. अगर आपको सुपर क्लास और सब क्लास के वेरिएबल और मेथड में कंफ्यूजन को दूर करना है, कंफ्यूजन कैसे क्रिएट होता है, क्योंकि वेरिएबल और मेथड का नेम सेम होता है सुपर क्लास और सब क्लास के, तो कंपाइलर कंफ्यूज हो जाएगा कि किसके वेरिएबल और मेथड को कॉल करूँ मैं। तो सब क्लास का ऑब्जेक्ट होता है तो सब क्लास के ही वेरिएबल और मेथड को कॉल करता है। तो super keyword आपको उसी केस में यूज़ करना है जब आपको सब क्लास के ऑब्जेक्ट से सुपर क्लास के मेथड्स को और वेरिएबल को कॉल करना हो और ये वेरिएबल और मेथड का नेम सेम रहे। तो ये बेसिकली डिफ्रेंशिएट का काम करता है, डिफ्रेंशिएट करके बता देता है और सुपर क्लास के भी सेम चीज़ को कॉल कर देता है सब क्लास से। तो इसको तीन तरीके से हम JAVA में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सबसे पहला, सुपर क्लास के वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हैं हम, सुपर क्लास के मेथड को कॉल कर सकते हैं super keyword की मदद से, और साथ ही साथ कंस्ट्रक्टर को भी हम कॉल कर सकते हैं super keyword की मदद से। तो सिंटैक्स बताता हूँ इन तीनों का कैसा सिंटैक्स रहेगा, उसके बाद प्रोग्राम डिस्कस करेंगे।
सिंटैक्स को देखो गाइस, यहाँ पे क्लास ए है और इस क्लास ए की बॉडी है, आप देख सकते हो। तो इस क्लास ए को हम कहते हैं सुपर क्लास, ठीक है, यही होगा सुपर क्लास। अगर मैं इस क्लास ए के अंदर खुद से कंस्ट्रक्टर लिखता हूँ तो ठीक है, अगर मैं नहीं लिखूंगा तो जावा कंपाइलर क्या करता है, खुद से डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर यहाँ पे इस तरह से ऐड कर देता है। अगर आपको नहीं पता है तो हमारे डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर वाले वीडियो को जाके देखिए, वहाँ पे मैंने इसी चीज़ को बार-बार प्रूव करके भी दिखाया है आपको। अभी नीचे चलते हैं, क्लास बी है, इस बी क्लास को ही हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं सब क्लास। तो ये क्या कर रहा है, एक्सटेंड किया हुआ है क्लास ए को, मतलब इसके सारे फीचर्स को ये एक्सटेंड किया हुआ है। और यहाँ पे देखो एक कंस्ट्रक्टर है, अगर इस कंस्ट्रक्टर के अंदर मैं पहले ही लाइन में सुपर इस तरह से ना लिखूं तो जावा कंपाइलर अपने से लिख देगा। अगर मैंने लिखा तो जावा कंपाइलर नहीं लिखेगा, अगर मैं नहीं लिखूंगा तो जावा कंपाइलर खुद से ऐड करेगा। ये super keyword जो कंस्ट्रक्टर के पहले ही लाइन में होता है, ये केवल सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल करता है। इसीलिए super keyword के थ्रू हम सब क्लास के ऑब्जेक्ट से सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर को, वेरिएबल को, मेथड को कॉल कर लेते हैं। तो इसमें क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ये जो super keyword आपको दिख रहा है ना, इसका तीन काम होता है। तीनों काम को मैं प्रोग्राम में आपको एक एक करके दिखाऊंगा। मान लो हमारे पास ये क्लास ए है, इसमें वेरिएबल है इंट ए टेन और मैंने इस सब क्लास के अंदर भी इंट ए ट्वेंटी बना रखा है। तो अगर मैं यहाँ पे सब क्लास में ए को प्रिंट करूँगा ना, तो ये बार बार इसी को प्रिंट करके हमें रिजल्ट देगा, क्योंकि इसी का ऑब्जेक्ट है और ये अपने वेरिएबल को ही प्रायोरिटी देगा। लेकिन मान लो मुझे इसी बी के ऑब्जेक्ट से इसको एक्सेस करना हुआ सुपर क्लास के वेरिएबल को, तब हम super keyword यूज़ करके इस तरह से वहाँ पे कर सकते हैं। super.variable नेम लिखेंगे तो ये क्या करेगा, रीडायरेक्ट कर देगा हमें यहाँ पे। तो इसी चीज़ को प्रैक्टिकली कैसे डन करेंगे, चलिए उस चीज़ पे हम फोकस करते हैं।
गाइस आप देख सकते हो जो सिंटैक्स हमने वहाँ पे लिखा हुआ था सेम सिंटैक्स को यहाँ पे मैंने लिख रखा है। अभी चलिए सबसे पहले हम वेरिएबल्स का डाउट क्लियर करते हैं super keyword के थ्रू। मान लो हमारे पास क्लास ए में एक वेरिएबल है इंट ए, इसमें वैल्यू है टेन, ठीक है। अगर सेम इसी तरह का इंट ए वेरिएबल मैं क्लास बी के अंदर भी बना दूँ, जो कि हमारा सब क्लास है, यहाँ पे इंट ए, इसमें मैं वैल्यू दे देता हूँ ट्वेंटी। ट्वेंटी वैल्यू इसलिए दे रहा हूँ ताकि हमें पता चले कि कौन सा वेरिएबल कॉल हो रहा है। अभी वेरिएबल्स को एक्सेस करने के लिए हम यहाँ पे एक मेथड बना लेते हैं। मैंने वॉइड शो नाम का मेथड बनाया। इसके अंदर अगर मैं लिखूँ system dot out dot print L N, और मैंने ए को प्रिंट कर दिया। अभी चलते हैं क्लास बी का ऑब्जेक्ट बनाने। इसे थोड़ा सा छोटा करते हैं। ऑब्जेक्ट मैं एक सेपरेट क्लास में बना रहा हूँ, टेस्ट क्लास में, ठीक है। आप बी में भी बना सकते थे। यहाँ पे क्लास बी का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए हम लिखेंगे क्लास नेम, ऑब्जेक्ट रेफरेंस का नेम मैंने आर दिया, न्यू, और ये हो गया क्लास बी का कंस्ट्रक्टर। तो देखो क्लास बी का ऑब्जेक्ट बन गया है। अगर हम इसी ऑब्जेक्ट से क्लास बी के मेथड शो को कॉल करें तो रिजल्ट क्या आएगा गाइस, आपको इतना तो पता होना चाहिए। इसका वेरिएबल है, इसका मेथड है, तो ये बार बार अपने ही वेरिएबल और मेथड को प्रायोरिटी देगा। इसको सेव करते हैं और आपको मैं रिजल्ट दिखा के एक एक डाउट आपका क्लियर करता हूँ। प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अब इसे रन करने के लिए जावा क्लास का नेम, तो यहाँ पे देखो 20 प्रिंट हुआ है। 20 प्रिंट होने का ये मतलब होता है कि क्लास बी ने अपने वेरिएबल को ही प्रिंट कर दिया है, अपने वेरिएबल को ही एक्सेस करा है इस मेथड के अंदर। तो जितने बार आप इस काम को करोगे ना तो ये अपने वेरिएबल को ही प्रायोरिटी देगा क्योंकि ये इसका मेंबर है। लेकिन मान लो मुझे इसको एक्सेस करना हुआ तो क्या करूँगा मैं, सिंपल सा काम करना होगा आपको। इस लाइन को कॉपी कर रहे हैं हम, यहाँ पे पेस्ट कर रहे हैं। बस आप वेरिएबल के जस्ट पहले सुपर लिख दो और डॉट लगा दो। सुपर क्या करता है, सब क्लास के मेंबर और सुपर क्लास के मेंबर में डिफ्रेंसिएशन का काम करता है, इन्हें डिफ्रेंशिएट करता है। जो भी कंपाइलर को अभी तक कंफ्यूजन हो रहा था कि किसको कॉल करें हम, इसीलिए वो उसी को कॉल कर दे रहा था बार बार जिसका मेंबर था, जिसका ऑब्जेक्ट था। लेकिन यहाँ पे सुपर डॉट ए लिख दिए तो रिजल्ट दिखाते हैं, फिर डिस्कस करते हैं। तो देखो 20 प्रिंट हुआ है क्योंकि पहले हमने ए को प्रिंट किया, उसके बाद सुपर डॉट ए जैसे ही ये को एग्जीक्यूट करा, फट से हम ऊपर जंप किए, यहाँ पे ए का वैल्यू 10 था, नीचे आए प्रिंट हो गया। तो super keyword का एक ही काम है, it is use to differentiate the members of super class from the members of sub class if the name of both variables या फिर मेथड आर सेम. ठीक है, तो ये हो गया वेरिएबल को एक्सेस करने का तरीका कि कैसे हमने बी के ही ऑब्जेक्ट से, बी के ही मेथड से सुपर क्लास के वेरिएबल को एक्सेस कर लिया। अभी मेथड की बात आती है तो मेथड को भी कर सकते हैं, हटा देते हैं इस सारे चीज़ों को यहाँ से। यहाँ पे मैं एक मैसेज लगा देता हूँ, मैसेज क्या होगा, हेलो लर्नर। ठीक है, अभी मैं सुपर क्लास ए में चलूँ और यहाँ पे भी सेम मेथड बना दूँ, वॉइड शो। ठीक है, और इसके अंदर लिख दूँ system dot out dot print L N, और यहाँ पे भी अपना एक मैसेज होगा जैसे यहाँ पे हेलो वीवर। ठीक है, तो देखो गाइस यहाँ पे अभी सुपर क्लास के पास भी सेम शो मेथड है, सब क्लास के पास भी सेम शो मेथड है, और हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया हुआ है इस बी क्लास का यानी सब क्लास का। तो जब इस कोड को हम एग्जीक्यूट कराएंगे तो रिजल्ट क्या आएगा देखते हैं।
यहाँ पे देखो रिजल्ट आ रहा है हेलो लर्नर। इसका मतलब ये होता है कि ये जो सब क्लास बी है ना, इसी का ऑब्जेक्ट बना है, तो ये बार बार अपने मेंबर को ही कॉल कर रहा, अपने मेंबर को ही ये प्रायोरिटी दे रहा है, सुपर क्लास के मेंबर को ये प्रायोरिटी नहीं दे रहा है। तो अगर इन केस मुझे इस मेथड को एक्सेस करना हुआ तो मैं क्या करूँगा, मुझे यहाँ पे इस मेथड के अंदर लिखना होगा, कहीं पे भी आप ऊपर नीचे लिख सकते हो इस system dot out dot print L N के। अगर मान लो मुझे इस मेथड को एक्सेस करना है तो मैं लिखूँगा यहाँ पे super डॉट मेथड का नेम शो। तो अभी क्या होगा, ये सुपर क्या करता है ना, इस मेथड और इस मेथड में डिफ्रेंसिएशन निकाल देगा। ये सिर्फ सुपर क्लास के मेंबर को ही कॉल करेगा, क्योंकि मैंने फर्स्ट लाइन में ही आपको लिखवाया था super keyword refers to the object of super class, तो सुपर क्लास के मेंबर को ये रेफर करेगा। अभी आप रिजल्ट देखिएगा, सबसे पहले आपको हेलो वीवर देखने मिलेगा। यहाँ पे देख लो हेलो वीवर प्रिंट हुआ है, उसके बाद हेलो लर्नर प्रिंट हुआ है, क्योंकि हमने पहले ही सुपर डॉट शो लिख दिया तो ये मेथड पहले एग्जीक्यूट कर गया। तो जब भी मेथड का नेम या फिर वेरिएबल का नेम सेम हो सुपर क्लास और सब क्लास में, तब आप super keyword यूज़ करेंगे। अगर आपको सब के ऑब्जेक्ट से सुपर के मेंबर को भी एक्सेस करना है तब। अभी बात आती है कंस्ट्रक्टर की। मान लो यहाँ पे मैंने एक कंस्ट्रक्टर बना दिया और इसको भी मैंने कंस्ट्रक्टर बना दिया, ठीक है, और इस चीज़ को नीचे से हटा देते हैं। तो अभी गाइस आपको क्या लगता है रिजल्ट क्या आएगा, क्योंकि बी का ऑब्जेक्ट बना हुआ तो फट से ये कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, इसको भी हटा देते हैं। बी का ऑब्जेक्ट बना है तो बी का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, ये रिजल्ट डिस्प्ले होना चाहिए। तो चलो देखते हैं हेलो लर्नर डिस्प्ले हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देखो गाइस, ध्यान से देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे हेलो वीवर पहले प्रिंट हुआ है, उसके बाद हेलो लर्नर प्रिंट हुआ है। तो जब भी डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर का केस होता है ना, तो हर एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के पहले ही लाइन में, यानी यहाँ पे super keyword के लिए एक स्पेस रिजर्व होता है। अगर आप अपने से super keyword नहीं लिखते हैं तो जावा कंपाइलर इस तरह से अपने से लिख देता है। अगर मान लो हम अपने से लिख दें तो अभी जावा कंपाइलर अपने से नहीं लिखेगा। और कंस्ट्रक्टर एक स्पेशल टाइप का मेथड होता है जिसमें पैरेंथेसिस होता है, तो कंस्ट्रक्टर को कॉल करने के लिए यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा रहेगा super keyword के साथ भी। अभी भी देखिएगा सेम रिजल्ट आएगा। सेम रिजल्ट आने से ही ये हमें पता चल जाता है कि अगर हम यहाँ पे super keyword नहीं लिखते हैं फिर भी यहाँ पे super keyword होता है, तभी तो ये अपने आप कॉल हो रहा था जब यहाँ पे ये कुछ नहीं था, ठीक है। तो ये हो गया डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के केस में कि आप super keyword लिखेंगे तो भी चलेगा, नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, बाय डिफ़ॉल्ट वो कंपाइलर ऐड करके सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल कर लेता है। लेकिन मान लो हमारे पास यहाँ पे एक पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर है जिसमें मैंने एक इंटीजर टाइप का पैरामीटर दिया हुआ है और मैं ए की वैल्यू को यहाँ पे प्रिंट करना चाहता हूँ।
ठीक है, इस तरह से। तो अभी अगर हम यहाँ पे कोई super keyword नहीं लिखते हैं तो आप देखिएगा गाइस हमारा ऊपर का कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं होगा, हमें उल्टा एक एरर दे देगा, आपके पास क्लास ए में जो कंस्ट्रक्टर है वो पैरामीटराइज्ड है। तो पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर के केस में ये कंपलसरी होता है कि आप अपने से super keyword यहाँ पे ऐड करो और जितने भी पैरामीटर आप पास कर रहे हो यहाँ पे लिखो। यहाँ पे एक इंटीजर वैल्यू मुझे देना ही पड़ेगा क्योंकि इंटीजर टाइप का पैरामीटर है। तो यहाँ पे अब रिजल्ट आएगा, सबसे पहले हेलो वीवर प्रिंट होगा और टेन भी प्रिंट होगा, वन हंड्रेड हमने पास किया ना, वन हंड्रेड प्रिंट होगा, ये देखो। उसके बाद हेलो लर्नर भी प्रिंट हुआ है। तो डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के केस में super keyword लिखना ज़रूरी नहीं होता है क्योंकि जावा कंपाइलर खुद से ऐड कर देता है, लेकिन पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर के केस में आपको लिखना कंपलसरी होता है। तो super keyword का हम यूज़ तीन तरीके से करते हैं अपने प्रोग्राम में। जब भी वेरिएबल या फिर मेथड का नेम सेम हो सुपर और सब क्लास में तब, या फिर सब क्लास के ऑब्जेक्ट से सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल करना हो तब। ये क्या करता है, बेसिकली दोनों के मेंबर्स में ना डिफ्रेंसिएशन लगाता है कि ये पहचान लेता है कि सुपर का मेंबर कौन है, सब का मेंबर कौन है, और ये सुपर के मेंबर को ही प्रायोरिटी देता है super keyword, इसीलिए तो इसका नाम है super keyword. उम्मीद करते हैं वीडियो आपको समझ में आ गया है। पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। कंप्लीट जावा सीखने के लिए इस प्लेलिस्ट को क्लिक कर दीजिए जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है।